सोलन में सांसित बिरेंदर कर्षप ने प्रेसवाता का आयोजन करते हुए राजस्तान के मुख्य मंत्री अशोग कहलोत पर जम कर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि अशोग कहलोत कई वार मुख्य मंत्री रह चुके हैं और कई महत्पुन पदों पर अपनी सेमाईद दे चुके हैं। लेकिन उन्होंने राश्टपति के किलाव जाते कर टिपनी कर राश्टपति पद की गर्मा को धेस पहुँचाई है। इसलिए उन्हें अपणी टिपनी पर तुरंत माफी माँगनी चाहिए। सुलन में स्ञानसक बिरेंदर कश्यपनी प्रेसपालता का आयुजन करते हुए राजस्तान के मुख्य मंत्री अशोक गहलोत पर जमकर हामला बोला है। उन्होंने कहा कि अशोक गहलोत कई बार मुख्य मंत्री रह चुके हैं और कई महतवपूर्ण मुद्दों पर अपनी सेवाएं दे चुके हैं लेकिन उन्होंने रास्टरपति के खिलाफ जातिगत टिपनी कर रास्टरपति पद की गरिमा गोठ्यस पहुँचाई है। इसलिए उन्हें अपने टिपनी पर तुरंत माफी मागनी चाहिए और कॉंग्रेस अधिक्ष को इस घटना पर उन पर तुरंत कारवाई करनी चाहिए। कॉंग्रेस के वरिष्ट निता और राजस्थान के कई बार मुख्य मंतरी और मुख्य मंतरी श्री अशोक गहलोत जी द्वारा एक टिपनी जो है वो भारत के राश्टरपति श्री रामनात कोविन जी के राश्टरपति चुनाओ के उपर जो है इस प्रकार की टिपनी की है जिस सारे देश में आज रोश ब्याप्त हुआ है और मैं ये मानता हूँ कि इस अभधर टिपनी के लिए शिरी अशोक गहलोद जी को और कॉंग्रेस पार्टी को जो है सारे देश से एक सो पत्ची क्रोड लोगों से जो है वो शमा याचना करनी चाहिए और ये टिपनी अपने आप में दर्शाती है कि कॉंग्रेस आज भी जो है जलितों के उठान के लिए या किसी विशेश जाती के लिए जो है कितना जो है रेजर्वेशन जो है उनके दिमाग में है अशोक गहलोद जी द्वारा ये कहना कि पिछले राष्टपती का जो चुनाओ श्री रामनात कोविन जी का चुनाओ हुआ भारतिय जन्ता पार्टी ने गुजरात के चुनाओ को मद्धे नजर रखते हुए जाती विशेश को और एक कास्ट बेलेंस बनाने के लिए जो है वो श्री कोविन जी का चैने किया मैं मानता हूँ कि इस प्रकार की टिपणी और वो भी एक मुख्य मंत्री और कॉंग्रेस के विरिष्ट नेता द्वारा करना वो अपने आप में जो है वो बहुत चिंता जनक है मैं चाहूँगा के शरी अशोग गहलोजी और साथ ही साथ कॉंग्रेस पार्टी जो है इस टिपणी को बिड्रॉ करना कारेकर में एक वर फिर वक्त चले च्छोटी से ब्रेक का आई मिलते हैं ब्रेक के बाद